Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to Montessori Complex High School online teaching program of Maths for Class 4. Open page number 41 for today's lesson. Our today's topic is Roman numerals. ठीक है, आपने अक्सर इस तरह से नंबर्स को लिखा हुआ देखा होगा। जब हम नंबर्स को इस तरह से लिखते हैं, ये रोमन नंबर्स कहलाते हैं। जैसे कि आपकी बुक में भी लिखा हुआ है, the ancient Romans use the numbers. ठीक है, जो एंशंट रोमन्स, जो पुराने ज़माने में, पहले ज़माने में जो रोमन्स हुआ करते थे, वो अपने नंबर्स को इस तरह से लिखा करते थे। जब जो हम मैथ्स में नंबर लिखते हैं वो वन टू थ्री फोर इस तरह से लिखते हैं, रोमन नंबर्स को हम डिफरेंट वे में लिखते हैं। तो let's see how do we write numbers in Roman. अच्छा, यहाँ पे आपको एक पूरा इन्होंने टेबल बना के दिखाया आपकी बुक में। ये तो सिंपल नंबर्स हैं, जैसे वन टू थ्री, इसके ऊपर जो नंबर्स लिखे हैं ये नंबर्स रोमन में लिखे हैं। जैसे वन हम इस तरह से लिखते हैं और रोमन नंबर्स जो होते हैं उसमें वन हम इस तरह से लिखते हैं। Two three four five six seven six seven eight nine और फिर ये टेन। ठीक है, इसके बाद जब यहाँ तक टेन नंबर्स हैं, ठीक है, ये एक्स जो बना हुआ है। अब जब हमें इलेवन लिखना होगा, अच्छा, रोमन न्यूमरल में टेन को हम इस तरह से लिखते हैं। ठीक है, यहाँ पे हम लिख लेते हैं टेन और रोमन न्यूमरल में टेन को हम इस तरह से लिखते हैं। अब जब हमें इलेवन लिखना होगा तो ये हम इसी टेन के साथ जो ये एक्स है इसके साथ जो रोमन न्यूमरल में जिस तरह से वन लिखा हुआ होता है इस तरह से इसके साथ एक्स के साथ हम वन लिख देंगे तो ये हो जाएगा इलेवन। ठीक है, अगर ट्वेल्व लिखना है तो ये इसी एक्स के साथ हम टू बढ़ा देंगे, टू लिख देंगे जैसे रोमन में लिखते हैं, ये हो जाएगा ट्वेल्व। इसी तरह से थर्टीन थ्री के साथ फोर्टीन में एक्स जो टेन का है, होता क्या है टेन प्लस वन इलेवन, ठीक है, टेन प्लस टू होता है ना ट्वेल्व। ठीक है, टेन प्लस वन है यहाँ पे, ten plus two, ten plus three ये थर्टीन है। इसी तरह से हम काउंटिंग करते जाएंगे और हम नाइनटीन तक के नंबर्स इसी तरह से लिखते हैं। जैसे ये एक्स और नाइन किस तरह से लिखते हैं, वन और एक्स। ये टेबल जो आपको गिवन है ये आपको अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करना होगा ताकि ये चीज़ें आपको, ये नंबर्स आपको लिखने आ जाएं और ये याद हो जाएं कि ये हम किस तरह से लिखते हैं। ठीक है, नाइनटीन तक के नंबर इस तरह से हो गए। उसके बाद जब हमें ट्वेंटी लिखना होता है तो हम ट्वेंटी को इस तरह से शो करते हैं डबल एक्स के साथ। ठीक है, ट्वेंटी है, जब हमें ट्वेंटी वन लिखना होगा तो फिर वही करेंगे हम ट्वेंटी डबल एक्स और फिर ये अब यहाँ पे जिस तरह से वन लिखा हुआ है उस तरह से वन लिखेंगे। ट्वेंटी टू के साथ ये डबल एक्स और टू आएगा। फिर आप इसी तरह से लिखते जाएंगे। थर्टी के लिए हम ट्रिपल एक्स लिखते हैं, ठीक है। थर्टी वन इसी तरह से ट्रिपल एक्स के साथ वन, ट्रिपल एक्स के साथ टू, ट्रिपल एक्स के साथ थ्री, तो ये thirty one, thirty two, thirty three इस तरह से आपके रोमन नंबर्स बनते जाएंगे, आप लिखते जाएंगे। फोर्टी के लिए हम लिखते हैं एक्स एल, ठीक है, उसी फोर्टी वन तो one, X L one, X L two, X L three, X L four, इस तरह से करके हम फोर्टी से लेकर फोर्टी वन से लेकर फोर्टी नाइन तक का के रोमन नंबर्स लिख सकते हैं। फिफ्टी जब आ जाता है तो हम फिफ्टी के लिए लेटर यूज़ करते हैं एल। इसी तरह से सिक्सटी के लिए लेटर यूज़ होता है एल एक्स, सेवेंटी के लिए एल एक्स एक्स, एट्टी के लिए एल ट्रिपल एक्स और नाइन्टी के लिए एक्स सी, ठीक है। उसके बाद जब हंड्रेड आ जाता है तो हम उसको सिर्फ सी लिखते हैं रोमन में। टू हंड्रेड के लिए डबल सी है, थ्री हंड्रेड के लिए ट्रिपल सी, फोर हंड्रेड के लिए हम लिखते हैं सी डी, फाइव हंड्रेड के लिए D, six hundred D C, seven hundred D C C, eight hundred D C C C, nine hundred C M and thousand के लिए हम रोमन में एम लिखते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको एक एग्जाम्पल भी दी गई है थोड़ी बहुत कि हम किस तरह से रोमन नंबर्स को लिखते हैं। डी सी सी का मतलब क्या है, यहाँ पे आप गिवन टेबल में देखिए, डी सी सी का मतलब है सेवन हंड्रेड, ठीक है। तो आप डी सी सी को लिखेंगे सेवन हंड्रेड। उसके बाद है आपके पास डबल एक्स। डबल एक्स क्या था हमारे पास, twenty plus twenty plus B और वन के हमारे पास क्या है, सिक्स, तो इसके नीचे हम लिख देंगे सिक्स। फिर हम जब सारे नंबर्स को ऐड करेंगे तो ये क्या बनेगा, seven hundred and twenty six. यानी कि यहाँ पे जो रोमन नंबर में ये लेटर्स लिखे हुए हैं इसका मतलब है ये नंबर लिखा हुआ है seven hundred and twenty six. D C again आप अपने टेबल में देखिए, डी सी हम किस नंबर के लिए यूज़ करते हैं, डी सी यूज़ होता है सिक्स हंड्रेड के लिए, इसके नीचे लिख दिया सिक्स हंड्रेड। उसके बाद L X X X triple X ना, एल ट्रिपल एक्स यूज़ होता है एट्टी के लिए, तो यहाँ पे हम इसके नीचे लिखेंगे एट्टी। उसके बाद वी और ट्रिपल वन जो है ये यूज़ होता है नंबर एट के लिए, तो यहाँ पर हम प्लस एट कर देंगे। Six hundred plus eighty plus eight बन जाएगा six hundred and eighty eight.
सी एम एल वी, ठीक है, सी एम, सी एम क्या होता है? सी एम होता है 900, हमने यहाँ पे लिख दिया 900, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद एल है, एल किसके लिए यूज़ होता है? एल होता है नंबर 50 के लिए यूज़, एल लिख दिया। वी किसके लिए यूज़ होता है? We use होता है 5 के लिए। 90 प्लस 50 प्लस 5 हो गया nine hundred and nine hundred and fifty five. इसी तरह से M D C C C C C C, M use होता है 1000 के लिए, 1000 लिख दिया। D C C C use होता है 800 के लिए, ठीक है, यहाँ पे प्लस 800 लिख दिया। सी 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 यूज़ होता है हमारा 300 के लिए, ठीक है, तो यहाँ पे हमने लिख दिया 300। अब जब हम इन तीनों नंबर्स को ऐड करेंगे 1000, 800 और 300 को, तो ये बनेगा twenty one hundred. It means ये जो पूरा नंबर रोमन में लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है 2100, ठीक है। अब नीचे आपको इसकी प्रैक्टिस गिवन है, ये प्रैक्टिस हम अपनी बुक में ही करेंगे इसी तरह से टेबल को देखकर, लेकिन ये आपको टेबल की प्रैक्टिस अच्छी तरीके से करनी है और इन रोमन नंबर्स को याद भी रखना है। जब आपको इस तरह के सम दिए जाएं तो आपको याद होना चाहिए कि 400 का रोमन न्यूमरल में किस तरह से लिखते हैं, C D D for 500 इस तरह से, ठीक है। पहले आपको क्या करना है प्रैक्टिस ए में, write each of the following as a Roman numeral. यहाँ पे आपको नंबर्स गिवन है, आपको इसको रोमन न्यूमरल में लिखना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 134 को ब्रेक कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे इन्होंने नंबर्स को ब्रेक करके लिखा है। 134 में 100 है, ये 100 प्लस 30 और ये फिर यूनिट नंबर है 4, ठीक है, 100, 30 और 4। अब आप टेबल पे देखते जाइए कि 100 के लिए हम कौन सा रोमन लेटर यूज़ करते हैं। 100 के लिए यूज़ हुआ है सी, यहाँ पे लिख लें सी। पहले आप ये कीजिएगा गिवन बॉक्सेस में लाइंस ड्रॉ कर लें ताकि आप नंबर्स को प्रॉपर लिख सकें। सी के बाद है 30, ठीक है, 30 को हम किस तरह से लिखते हैं, X X X 3 times plus X X और यहाँ पे भी एक्स प्लस 4 किस तरह से लिखा हुआ है, 4 लिखा हुआ है 1 और वी, ठीक है, 1 और वी इस तरह से लिख दिया। अब हम इन सबको आपस में मिला के लिखेंगे, C X X X 4। ये हमारा हो गया Roman number, Roman numeral 134 के लिए। नेक्स्ट है 567। अब हम 500 को किस तरह से लिखते हैं, 500 के लिए हम यूज़ करते हैं डी। इसको पहले ब्रेक कर लें, ये 500 है प्लस 60 प्लस 7। 500 के लिए हम रोमन लेटर यूज़ करते हैं डी।
सिक्सटी के लिए एल एक्स और सेवन के लिए वी और उसके साथ टू वन, ठीक है। अब हम इन सबको मिला के लिखेंगे डी एल एक्स वी इस तरह से, ठीक है। नीचे तो लाइन ड्रॉ है, ऊपर आप एक छोटी सी लाइन ड्रॉ, इस तरह से ये नंबर हमारा बन गया 567। नेक्स्ट नंबर है 880। 880 को ब्रेक करके लिखेंगे 800 प्लस 80 प्लस 0। यूनिट प्लेस पे कोई नंबर नहीं है इसलिए उसकी जगह हम 0 लिखेंगे। 800 किस तरह से लिखते हैं, डी सी सी सी, ठीक है, D C C C plus 80 को हम किस तरह से लिखते हैं, 80 लिखते हैं L X X X, L X X X. Zero के लिए कोई नंबर नहीं है, ज़ीरो कोई नंबर नहीं है इसलिए हम इसको यहीं पे स्टॉप करेंगे और फिर नीचे हम इसको D C C L X X X इस तरह से लिख लेंगे, ठीक है। लाइन करते हैं। लास्ट वन है हमारे पास nine hundred, nine hundred and seventy, ठीक है। ब्रेक किया, nine hundred plus seventy, unit place पे भी कोई नंबर नहीं है, ज़ीरो है तो ज़ीरो, ज़ीरो आएगा यहाँ पे यूनिट प्लेस की जगह। 900 के लिए हम यूज़ करते हैं सी एम, ठीक है, 900 की जगह लिखा सी एम। 70 के लिए हम क्या यूज़ करते हैं रोमन न्यूमरल में, एल एक्स एक्स, ठीक है, एल एक्स एक्स, ठीक है। ज़ीरो के लिए कोई रोमन न्यूमरल नहीं है तो हम अब इसको जो मिला के लिख देंगे C M L X X is 970, ठीक है। अच्छा, प्रैक्टिस बी जो है हम इसी वीडियो की पार्ट 2 में कंप्लीट करेंगे। So watch part 2 for the practice of for practice B of page number 41।